इरशाद।
कामिल। चलो।
ऑलराइट, तो जून पाँच हर साल आता है और एक इसके साथ में एक दिवस भी आता है जिसे हम कहते हैं world Environment day, जो कि एक अच्छी बात है।
बिल्कुल सर, वर्ल्ड environment day.
जो एनवायरमेंटलिस्ट हैं, जो लोग काम कर रहे हैं उस क्षेत्र में, आ, और जो नेचर लवर्स हैं basically, they want to celebrate it. But इस दिवस को एक मार्केटिंग के जैसे भी यूज़ करती हैं बहुत सारी automobile मैन्युफैक्चरर्स।
ब्रांड्स।
तो हमने रिसेंटली देखा कि बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स इसे एज एन अपॉर्चुनिटी यूज़ कर रहे हैं दिखाने के लिए कि भैया हम ईवीज बना रहे हैं तो हम एनवायरनमेंट फ्रेंडली हैं।
हम्म।
वैसे ही शायद थोड़े ऑटो एंथुजियास्ट जनता भी,
बिल्कुल बिल्कुल, सारे ऑटो एंथुसियास्ट जनता और जिनके पास भी ईवी थी घर पे, सबने डाल दिया पोस्ट कि भैया देखो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है, peace peace, we want pollution less vehicles, pollution less environment and everything.
Yes,
और uh, अच्छा लगता है देख के कि ऐसी चीज़ें की जाती है, लेकिन बुरा भी लगता है। बुरा क्यों लगता है?
बुरा I think uh, इसीलिए लगता है क्योंकि रियलिटी जो है वो उससे थोड़ी सी दूर है। मतलब एक्चुअली वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे का मतलब ये है कि भैया कुछ चीज़ें जो एक्चुअली एनवायरनमेंट फ्रेंडली हो, ग्लोबल जिनका इम्पैक्ट हो, उसके बारे में अपन बात कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें, आप पेड़ लगा लो अपने घर पे, that is of course that is that is a great solution.
best solution.
But EVs कितनी एनवायरनमेंट फ्रेंडली है उसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो Cartalaap के एपिसोड नंबर टू या थ्री, I think I हमने डाला नहीं होगा बीच में।
थ्री हो गया। हाँ हाँ, शूट कर, शूट थर्ड शूट हो रहा है, बट हम लेट हो गए हैं ओवरऑल एनवायरनमेंट बचाने में भी, बाय the way.
हाँ, थर्ड शूट है हमारा।
Anyway
बिल्कुल, हम पोल्यूशन फैलाने वालों में से। नॉइज पोल्यूशन।
बिल्कुल बिल्कुल, आओ हल्ला करें।
तो
चलो let's talk about this.
या let's talk about it कि भैया ईवीज कितनी ज़्यादा एनवायरनमेंट फ्रेंडली है।
Sir, इन ईवीज बहुत एनवायरनमेंट फ्रेंडली है बिकॉज uh, अगर आप देखो तो जो आम तौर पे आईसीई यानी कि इंटरनल कंबशन इंजन्स जो है वो जब चलते हैं तो वो डीजल या पेट्रोल को बर्न करते हैं और जो पीछे एग्जॉस्ट पाइप है जिससे कभी कभार मधुर आवाज़ भी आ जाती है कई लोगों को, उसमें से ऐसी गैसेस निकलती है, ऐसे पॉल्यूटेंट निकलते हैं जो कि सूंघने के लिए भी हार्मफुल है और एनवायरनमेंट को ज़रा जहरीले हैं।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल, जहरीले हैं बेसिकली, एनवायरनमेंट के लिए जहरीले हैं।
तो ईवीज़ में वो नहीं निकलते हैं, तो इसलिए वो ज़्यादा ग्रीन है और ज़्यादा ग्रीन क्या कम्प्लीटली ग्रीन है
हाँ, बट is a catch. ये बात हो रही है जब आपके घर में ईवी आ गई है, आप ईवी चलाना शुरू कर रहे हो, उसके अंदर बैटरी वैटरी सब फिट हुई है और आप चला रहे हो, तो ऑफकोर्स आप लेस पॉल्यूटेंट्स निकालोगे सड़क पे जब आप चला रहे हो, आपके एनवायरनमेंट को थोड़ा कम करोगे, गंदा कम करोगे।
सड़क पे।
बट जो प्रोसेस है ईवी आपके घर तक आने तक या डीलरशिप तक आने तक, वहाँ तक ऑलरेडी इतना पोल्यूशन ये फैला चुकी होती हैं। आई थिंक एक एस्टिमेट है कि लगभग 40 परसेंट या 45 परसेंट के आसपास ये ऑलरेडी इतना पोल्यूशन क्रिएट करके वो ईवीज बनी है।
हम्म।
जित, जितना कैचअप करने में पेट्रोल व्हीकल्स को भी थोड़ा सा टाइम लगेगा।
बिल्कुल, यानी कि अगर आप आज मान लो, मोटा मोटे मान लो कि आप जो है दस साल एक आईसी को रखना चाहते हो, दस साल एक ईवी को रखना चाहते हो, जो अगले चार साल में आप अपने पेट्रोल डीजल कार से पोल्यूशन करेंगे वो आपकी ईवी पहले दिन कर चुकी है, मतलब इट्स ऑलरेडी देयर.
यस या और उसका सिंपल सा लॉजिक यही है कि भैया जो आ, मतलब जो मेन कंपोनेंट आपकी इलेक्ट्रिक व्हीकल का होता है वो बैटरीज होती हैं। और मोस्टली अभी तक जो हमारे पास I think lithium ion chemistry use कर रहे हैं, अगर आप टेस्ला की बात करोगे या इंडिया में भी जो टाटा मोटर्स है या फिर बाकी जो ब्रांड्स है, ज़्यादातर सब lithium-ion battery पे ही डिपेंडेंट हैं अभी।
हम्म।
और
कुछ इंपॉर्टेंट जो उसमें चीज़ें लग रही है वो लिथियम, कोबाल्ट और ये सब चीज़ें लग रही है, निकल है, मैंगनीज है, कुछ कुछ, और कहाँ निकल रही हैं, आती कहाँ से?
निकल है, बिल्कुल, तो ये सब चीज़ें निकल निकलती कहाँ से हैं ये सब चीज़ें? धरती से निकलती हैं ये।
हम्म तो धरती को खा रहे हैं हम।
तो धर धरती को तो हम बहुत सालों से खा रहे हैं, पर एनवायरनमेंट बचा रहे हैं, वो इम्पोर्टेंट है।
अच्छा अच्छा, एनवायरनमेंट जा रहे कैसे सर? हाँ हाँ
<laughs> तो बेसिकली निकाल एक्सकवेशन जो प्रोसेस है या फिर आप आप किस तरीके से उसको निकाल रहे हो, वो प्रोसेस अपने आप में एनवायरनमेंट फ्रेंडली किसी भी तरीके से नहीं है, क्योंकि आप माइनिंग कर रहे हो।
नहीं है। और वो मल्टीपल तरीके से डिस्ट्रक्शन कर रहा है, नॉट जस्ट एनवायरनमेंट, बल्कि वो ह्यूमन लाइफ्स को भी डायरेक्टली अफेक्ट कर रहा है, कई जगहों पे इकोनॉमी को भी कर रहा है, कई जगहों पे वाइल्ड लाइफ को कर रहा है।
बिल्कुल, वाइल्ड लाइफ को ख़राब कर रहा है, बिल्कुल।
तो सर सबसे पहले मुझे बता दो आप, लिथियम और कोबाल्ट दो ऐसी चीज़ें जिस पे हम जिक्र करना चाहते हैं।
बेसिकली आई थिंक लिथियम का एक्सट्रैक्शन वही तीन चार जगह हैं जहाँ पे मोस्टली लिथियम मिलता है।
लिथियम का एक्सट्रैक्शन वगैरह में क्या है?
आई थिंक वो चिली और
चिली, वो जो बेल्ट है चिली के नीचे वाला जहाँ पे ट्रायंगल बन रहा है तीन देशों का, और
बोलिविया, हाँ हाँ, तीन देशों का वहाँ पे मिलती है। और ऑस्ट्रेलिया में आई थिंक
ऑस्ट्रेलिया में भी है, चाइना में भी है, और जहाँ जहाँ वो होती है वहाँ पे प्रॉब्लम्स है वाइल्ड लाइफ की, नेचुरल वाटर रिसोर्सेज जो हैं उनको खाया जा रहा है, ऑलमोस्ट पिया नहीं जाए खाया जा रहा है। तो खाने में मतलब से पता चलता है कि ज़्यादा कंजप्शन उनका हो रहा है।
एग्जैक्टली
और साथ ही में इनफैक्ट जब वो दूसरा मेटल क्या नाम है उसका, कोबाल्ट, कोबाल्ट की जब बात की जाए तो कॉन्गो के बारे में भी कई रिपोर्ट्स हैं।
कोबाल्ट, कोबाल्ट आपको भी पढ़नी चाहिए वो रिपोर्ट्स, कुछ डॉक्यूमेंट्रीज हैं, बहुत वेल डॉक्यूमेंटेड है।
हम्म, कोबाल्ट वैसे कॉन्गो आपको नहीं पता होता अफ्रीका में है, मतलब काफ़ी कम पता होता है हमें अफ्रीका के बारे में।
कोबाल्ट को निकालने की अफ्रीका में एक, हाँ, although it's a it's a big enough country, it's a big enough country and very poor, I think eighth poorest country है इन द वर्ल्ड probably.
Big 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 country, हाँ हाँ, और वो आपको हेल्प कर रही है फ्यूचर में जाने के लिए। बताओ आप यार क्या बात चल रही है।
Yes, so it's helping the West become better.
कौन Exact एक ये ये एक एक चीज़ मैं यहाँ पे हाईलाइट करना चाहता हूँ, जब भी हमें कोई फ्यूचर दिखाया जाता है तो यूजुअली वो डेवलप्ड कंट्रीज दिखाती है, और वो ये नहीं बताते हैं कि it is coming at a cost of either under developed country और अ डेवलपिंग कंट्री, मतलब उसके लग जाती है।
Yes, yes, mostly Africa and Asia Mostly Africa and Asia
हाँ उनकी मोस्टली लग जाती है और उनका फ्यूचर सिक्योर हो जाता है। एक छोटा सा एग्जाम्पल आप सीमेंट का ले लो, जिसमें आज जिस घर में हम बैठे हैं वो भी सीमेंट लगी है वहाँ पे।
right.
एक ज़माना था जब सब कुछ लाइम से चल रहा था, सब कुछ बढ़िया चल रहा था, और लाइम के कई बेनिफिट्स हैं, चूना पत्थर जिसे हम पुराने घर आपने देखे होंगे, उनके कई बेनिफिट्स हैं इन कंपैरिजन टू सीमेंट।
देसी भाषा में बोलते हैं।
और यूके में दो हज़ार, नॉट दो हज़ार, अठारह सौ में जो है बातें शुरू हुई कि भैया सीमेंट आई है, रिवॉल्यूशनरी चीज़ है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ, फैल गया। अब वहीं से जिक्र शुरू हो रहा है कि वो तो गलत हो गया है, मतलब वो एनवायरनमेंट के लिए अच्छा नहीं है, थोड़ा थोड़ा चेंज है आइडिया का।
आइडिया थोड़ा चेंज कर।
तो आई होप ये ना हो जाए कभी। एनीवे हम आगे बढ़ते हैं।
हाँ तो हम कोबाल्ट की बात करते हैं। कोबाल्ट कांगो में 70 परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन जो कोबाल्ट का है वो कांगो से आता है। और वहाँ पे ऐसी हालत है, ऑफ कोर्स इंडस्ट्रियल तरीके से भी चीज़ें हो रही हैं और कई लोग ह्यूमन लेवल पे भी, मतलब अपने अपने लेवल पे 10-15 लोग मिल जाते हैं, फिर कोबाल्ट निकालने लग जाते हैं, ऐसे ही हाथों से ही निकालने लग जाते हैं। अब चलिए जो भी है इस एस्पेक्ट पे नहीं जा रहे हम ह्यूमन क्राइसिस एस्पेक्ट पे, क्योंकि that is a different topic altogether. But जो एक्सकेवेशन हो रहा है उसके अंदर माइनिंग प्रॉपर जो कन्वेंशनल माइनिंग है वो यूज़ होती है आपकी, मतलब वही ब्लास्ट होएंगे, वही आपके फॉसिल फ्यूल भी यूज़ होगा उसके अंदर, जो मशीनरी यूज़ हो रही है उसके अंदर फॉसिल फ्यूल जा रहा है, या फिर एनवायरनमेंट हजार्डस जो केमिकल्स हैं वो सब जा रहे हैं, और उसके बाद में वो चीज़ें निकल के आपके बाहर आ रही है।
वो सब कुछ निकल के एक डीजल पावर्ड शिप में लोड होती है और उसके बाद घूम के जाती है कहीं और,
एग्जैक्टली पूरी दुनिया में जाती है, मोस्टली चाइना में जाती होगी।
और फिर वहाँ बनता है आपकी गाड़ी की बैटरी, जो कि बिकॉज इसलिए बनाई जा रही है क्योंकि उनको ग्रीन रखना है चीज़ें।
हाँ हाँ
ग्रीन रखने के बाद में उस प्रोसेस में जहाँ वो बन रही है उसमें भी प्रॉब्लम्स है, बिकॉज एक ईवी को चाहिए होते हैं double the time of double the number of semiconductor जो कि एक रेगुलर कार में चाहिए होते हैं।
एब्सोल्युटली करेक्ट,
सेमीकंडक्टर बनाने के लिए फिर से पानी की जरूरत पड़ती है और बहुत ही भयंकर तरीके से टू टू थ्री और फोर मिलियन गैलन पानी की ज़रूरत पड़ती है एक प्रॉपर सेमीकंडक्टर फैक्ट्री को। अगर आपको हल्का सा और रेफरेंस जाना हो तो सिंपली सर्च कीजिएगा कि ताइवान में जून 2021 या जो फर्स्ट लॉकडाउन है उसके बाद में सेमीकंडक्टर से रिलेटेड वाटर में क्या क्राइसिस हुई थी, वहाँ पे सूखा क्यों पड़ गया था, वो सर्च करिएगा, आपको और पता चल जाएगा।
एग्जैक्टली। या फिर आप सिंपली लिथियम जहाँ पे भी एक्सट्रैक्ट हो रहा है या कोबाल्ट जहाँ पे भी एक्सट्रैक्ट हो रहा है, वहाँ पे देखना आपकी वाटर स्कैर्सिटी किस हिसाब से बढ़ रही है, वाटर लेवल जिस हिसाब से ड्रॉप हो रहा है वहाँ पे।
वहाँ पे भी सर्च करें। We are not even talking about some inhuman things जो आप हम बात कर रहे थे, जो कि कोबाल्ट एक्सट्रैक्शन में बहुत ज़्यादा है कि कैसे बच्चों को लगाया जा रहा है, डेथ्स हो रही है, वो तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं भैया, अभी तो पॉल्यूशन पे पहले बात कर लेते हैं।
हम्म छः छः साल के बच्चे। हम्म तो आपने सोर्स कर लिया वो चीज़ को, इन्होंने बता दिया कि वो लाने लाने में ट्रांसपोर्टेशन में आपका बहुत सारा डीजल जाता है।
बन
तो ओवरऑल कॉस्ट जब ऐड करते हो और जब आपका व्हीकल लास्ट में फाइनली बनता है, इंक्लूडिंग आपके सेमीकंडक्टर्स, उसके सारी चीज़ें मिला मिलू के, तो 40 से 50 परसेंट पोल्यूशन वो ऑलरेडी फैला के आ रहा है। उसके बाद में वो आपको मिल रहा है, उसके बाद में एक्चुअली ग्रीन है।
उसके बाद में सब ग्रीन है, है ना?
नहीं नहीं एक्चुअली वो भी ग्रीन नहीं है।
नहीं
<laughs> उसके बाद में ग्रीन इसलिए नहीं है क्योंकि उसको चार्ज करने के लिए अपन को चाहिए मसाला, वो मसाला इलेक्ट्रिसिटी।
वो कैसे आएगा?
अब इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से आती है? जनरली
इलेक्ट्रिसिटी सारी आती है विंड से, वो आती है वाटर से, वो आती है न्यूक्लियर पावर प्लांट से, तो इसलिए वो सब ग्रीन है।
<laughs> नहीं, अभी भी मेजॉरिटी जो ईवीज निकलती है आ, वो कोल से निकलती है, हम सब जानते हैं, कोयले से बनती है। अगर हम इंडिया की बात करें तो आई थिंक हम ऑल बहुत अच्छी प्रोग्रेस कर रहे हैं रिन्यूएबल एनर्जी में।
एनर्जी सोर्सेज पे, हाँ।
आई थिंक थर्ड लार्जेस्ट हम हैं दुनिया में रिन्यूएबल एनर्जी में after US China. Thirty eight percent हमारा कंट्रीब्यूशन जो टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो रिन्यूएबल एनर्जी, जिसमें सोलर आ गया आपका, फिर हाइड्रो आ गया उसके अंदर, विंड आ गया उसके, आ, तो ये सब चीज़ें हैं।
हम्म विंड है।
बट यहाँ पर भी क्वेश्चन है, अब वो क्वेश्चन ये है,
क्या क्वेश्चन वो थर्टी एट के अलावा जो बाकी बची हुई है।
हाँ बाकी बचा वो कोल से आ रहा है, और कोल अगर आप जला रहे हो आ, आपकी इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाने के लिए आपके घर में या फिर एक डीसी फास्ट चार्जिंग स्टेशन में, तो आप पोल्यूशन ही कर रहे हो।
तो आप pollution कर रहे हो।
बाय द वे रिसेंटली मैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो देख रहा था, some environmentalist, I put the name here, उसने उन, उन्होंने मतलब बहुत काम किया है इस दिशा में।
hmm
वो पहले वर्ल्ड एनवायरनमेंट मतलब बहुत सारे स्टेप्स जो लेने हैं उन, उनकी तरफ काम कर रहे थे। अभी वो प्रमोट करें nuclear power plants, exactly opposite.
हम्म अच्छा।
वो इसलिए क्योंकि उनको आफ्टर सो मेनी स्टडीज उनको ये लगा कि जो सबसे सस्टेनेबल सोल्यूशन है, जो एनवायरनमेंट को भी Clean रख पाएगा, वो लोगों को पता नहीं है, बट वो न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं।
हम्म
इनफैक्ट आप साउथ कोरिया उठा लो, साउथ कोरिया ने बोल दिया कि, कि हम 60% या 70% अपना न्यूक्लियर पावर प्लांट से निकालेंगे।
हम्म हम्म हम्म
बहुत सारी कंट्रीज ने क्लियर कर दिया कि हम तो न्यूक्लियर बेस्ड ही रहने वाले हैं, क्योंकि that is a safer way.
हम्म हम्म हम्म
Although बीच बीच में कुछ इंसिडेंट हुए न्यूक्लियर के, और वो एक माइंडसेट है कि भैया बहुत ख़राब है ये चीज़।
हम्म हम्म सोलर तो Clean है ना सर?
<laughs> बिल्कुल सही बात।
सर सूरज से आ रही है और बैटरी में जा रही है, पर वो हो सकता है वो जो उस प्रोसेस में बीच में कुछ चीज़ें लगी उसमें प्रॉब्लम हो आपको।
नहीं <laughs> मुझे क्या प्रॉब्लम है, मुझे क्यों बना रहे हो आप?
बताइए।
प्रोसेस से दिक्कत आई थिंक वही वाली है आ, कि सोलर पावर प्लांट भी आप जहाँ लगाते हो, कहाँ लगा सकते हो आप सोलर?
ज़मीन पर लगाएँगे सर हम।
आप ज़मीन पे लगाओगे, आपको चाहिए पार्क्स, क्या बोलते हैं उनको, सोलर पार्क्स।
हम्म सोलर पार्क्स बड़े बड़े।
सोलर पार्क्स चाहिए, और सोलर पार्क्स जहाँ हम जयपुर में रहे यहाँ तो मिलेगा नहीं, हमें जाना पड़ेगा कोई ऐसे खाली जगह जहाँ पर,
हम्म खाली जगह हमने छोड़ी नहीं तो मतलब जंगलों में जाके खाली करनी पड़ेगी जगह, बिकॉज़ इंसानों वाली खाली कराना मुश्किल है।
हाँ तो जंगलों में खाली करनी पड़ेगी। सही बात है। आ, तो स्टे ऑर्डर ले आते हैं हम।
I think that is still okay, मतलब लोग अगर अपने घरों पे लगा ले तो that is still okay, but the bigger problem is जो हम डिस्कस कर रहे थे कि सोलर जो चीज़ें हैं, जो पैनल्स हैं, जो बैटरीज है, इवेंचुअली अगेन बात आ गई है कि आप अर्थ से उनके मिनरल्स को निकालोगे।
hmm हम्म हाँ हाँ निकालोगे और डिस्पोज कैसे करोगे?
तो मतलब बेसिकली आप बोल रहे हो कि जब मैं चला रहा हूँ तो हल्का फुल्का पॉल्यूशन कर रहा हूँ, उसके बाद भी कर रहा हूँ जब नहीं चला रहा हूँ तब।
हाँ मतलब आपकी बैटरीज की लाइफ मान लो कि पंद्रह साल है आपकी बैटरीज की लाइफ, और सोलर पैनल्स की लाइफ पच्चीस साल बोलते हैं शायद, बीस से पच्चीस साल बोलते हैं।
हाँ हाँ
अब इनका करना क्या है, ये सारा इकट्ठा होता रहेगा, इकट्ठा होता रहेगा, इट्स अ वेस्ट.
हम्म हम्म सर वो दिल्ली के बॉर्डर पर ना बहुत सारे ढेर बने हुए बड़े बड़े, उसमें लगा देंगे।
तो अब ये बन जाएंगे।
हाँ इलेक्ट्रिक वाले ढेर।
हाँ जस्ट टू बी ऑनेस्ट कुछ कुछ कंपनीज है जो रिसाइकल मेथड्स पे काम कर रही हैं बैटरीज के। उन्होंने बोला कि हम कोशिश ये कर रहे हैं कि इनको वापस से रीयूज़ किया जाए सेम मटेरियल को यूज़ किया जाए। और बहुत सारे ओ भी अभी तक तो दावा कर रहे हैं कि हम बायबैक जैसी कुछ चीज़ों पे काम करेंगे।
हम्म स्कीम लाएँगे। हम्म हम्म।
बट अभी तक ऐसा नहीं है so that is one thing फिर
तो बेसिकली आप मुझे एक बात बताओ, गाड़ी बनने पर पॉल्यूशन है, गाड़ी चलने पर पॉल्यूशन है, गाड़ी जब नहीं चल रही है मतलब ढेर कर रहे हैं हम तब भी पॉल्यूशन है, तो फिर ग्रीन कैसे है?
हम्म,
मतलब कुछ तो हुआ होगा, बिकॉज सभी लोग बात कर रहे हैं इसके बारे में, they are almost saying it's a future. हाँ ठीक है, पैरेलल कई ऐसी चीज़ें भी हो रही है जो कि नॉन ईवी स्पेस में भी हो रही है, उसमें भी दिमाग लगा रहे हैं लोग।
हम्म।
है क्या मामला, मतलब अभी क्या करना है?
<coughs> देखिए अभी ये है कि आई थिंक हम ईवीज की तरफ जो जा रहे हैं उसका एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि भैया हम ऑयल पे आ, जो क्रूड ऑयल है उस पर बहुत ज़्यादा बेस्ड हैं सारी की सारी वर्ल्ड इकोनॉमीज तो हमारी डिपेंडेंसी उन पे है आई थिंक वो पचास से पैंतालीस पचास साल का बचा है ऐसा बोल रहे हैं।
हम्म। डिपेंडेंट, हाँ।
बाकी रिजर्व्स का हमें नहीं पता बट पैंतालीस पचास साल का बोल रहे हैं कि अभी जुगाड़ है अपने पास में। तो अब उनको कुछ ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन पे जाना पड़ेगा और ऑल्टरनेटिव सोल्यूशन आई थिंक यही है कि आप आ, क्या कहते हो इस पे चले जाओ lithium-ion पे।
lithium-ion में
और इसका रिजर्व भी आई थिंक करीब कितना है? एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी साल का है।
ये नहीं पता मुझे। ना, मैं तो जी जाऊंगा।
दो सौ साल <laughs> हमारा हाँ हमारे वाले आगे वाले भी जी जाएंगे।
हाँ।
बट हाँ तो वो
वो अठारह सौ में मेरे पूर्वजों ने नहीं देखा कि सीमेंट का नुकसान है या नहीं, तो मैं क्यों देखूं।
आई थिंक यही यही प्रॉब्लम है। तो एक सौ अस्सी साल का रिजर्व है। बट हाँ ये है मोटा मोटे तौर पे कि हमें क्योंकि वो क्रूड ऑयल कम हो रहा है तो इसकी वजह से हमें कहीं ना कहीं मूव करना पड़ेगा। और इस वजह से लिथियम एक सोल्यूशन की जैसे आया। और ऐसा बहुत सारी स्टडीज़ बोल रही हैं कि पोल्यूशन कम कर रही हैं। एक्चुअली ध्यान दीजिए सबने ये बोला पोल्यूशन कम कर रही हैं।
हम्म हम्म।
अभी तक आप ये नहीं सुनोगे पोल्यूशन नहीं कर रही हैं।
हम्म हम्म।
पोल्यूशन तो हो रहा है जिसके बारे में हमने डिस्कशन कर लिया।
हाँ।
वो कितना कम हो रही है? हमने रॉयटर्स का एक रिपोर्ट पढ़ा था अब, याद होगा आपको वो टेस्ला मॉडल थ्री वर्सेस
वो जो हाँ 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 टोयोटा कोरोला वाला जो आप बात कर रहे हैं, उसमें बेसिकली ये बताया हुआ था कि अगर आप अपनी कार, मतलब अगर आप दो एक ईवी लेते हो और एक एक कार आईसी कार लेते हो, दोनों को जब चलाया उन्होंने तो उन्होंने बोला कि लगभग लगभग तेरह हज़ार पाँच सौ माइल्स जब हमने चलाया उसको, तब जाके गाड़ी जो है आपकी कोरोला से कम पॉल्यूशन करना शुरू हुई, ओवरऑल मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस वगैरह।
हाँ Tesla model three versus Toyota Corolla. कोरोला से कम।
उसमें भी उनका कैच था, उन्होंने उसको थर्टी एट परसेंट इलेक्ट्रिसिटी ऐसा कुछ उसमें था।
उसमें मिक्स था बेसिकली कि भैया सत्ताईस अट्ठाईस परसेंट कोल से आ रहा है फिर कुछ और फॉसिल फ्यूल से आ रहा है और फिर कुछ रिन्यूएबल से आ रहा है।
हाँ बिल्कुल, तब जाके वो वो कैलकुलेशन था। अगर आप जिस तरीके से हम इंडिया में यूज़ कर रहे हैं, मतलब मोस्टली कोल से आ रहा है, सिक्सटी टू परसेंट समथिंग कोल से आ रहा है, अगर आप उस तरीके से करें तो वो फिर वो माइल्स जो है वो बढ़ के ऑलमोस्ट अस्सी हज़ार नब्बे हज़ार किलोमीटर तक चले जाएंगे।
सिक्सटी परसेंट के आसपास आ रहा है। सत्तर हज़ार।
दैट मीन्स मतलब इतना तो मोस्टली लोग चलाते नहीं अपने लाइफ टाइम में अस्सी हज़ार किलोमीटर, अनलेस हमारे जैसे लोग दिन भर रोड पर रहते हैं, बात अलग है।
एग्जैक्टली हम्म।
तो हम कर सकते हैं एनवायरनमेंट पॉल्यूशन कम, लेकिन मोस्टली जनता नहीं कर सकती है, वो उनका कहना था।
<laughs> बेसिकली ये जो रिपोर्ट की हम बात करें एर्गोन नेशनल लेबोरेटरी उन्होंने अपना एक मेथड लगाया है। अगर आप गूगल करोगे रॉयटर्स की भी रिपोर्ट मिल जाएगी, बाकी भी रिपोर्ट्स मिल जाएगी, जिसमें आपको क्लियरली पता पड़ जाएगा कि अगर हंड्रेड परसेंट अगर आप कार्बन पे जाओगे तो लगभग एक लाख सत्ताईस हज़ार किलोमीटर चलाना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
अब मॉडल थ्री को कोरला का लाइफ टाइम खत्म हो जाएगा, जिससे कि वो पोल्यूशन कम करे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कहने का मतलब ये है कि
और आप ये ये मत सोच लेना कि पहले मैं एक लाख सत्ताईस हज़ार चला लेता हूँ फिर बोलूँगा मैं EV pollution free.
<laughs> Exactly world environment day किसी वक्त ऐसा हुआ जैसे इंडिया ग्रो कर रहा है रिन्यूएबल एनर्जी में कि भैया हम करीब सत्तर परसेंट के आसपास रिन्यूएबल सोर्सेज से निकालने लग जाएँ, जो कि दैट्स द प्लान.
हम्म। हम्म।
तो अगर वो होने लग जाए तो डेफिनेटली जो इलेक्ट्रिसिटी एटलीस्ट आ रही है आपके पास में वो रिन्यूएबल सोर्सेज से आएगी और वो थोड़ा और ज़्यादा ग्रीनर फ्यूचर हमारे लिए होगा।
हम्म। बिल्कुल, in fact not just electric vehicle manufacturer, और भी कई कंपनीज है जो कि कई तरीके से फ्यूचर देखती है अपना स्पेस में। वो लोग बैटरी में चेंजेस करना चाह रहे हैं, वो चाह रहे हैं कि हम एट द सेम टाइम और ज़्यादा एफिशिएंट बैटरीज या फिर बैटरी रिसाइकलिंग कैसे होगी, या फिर जो हम मिनरल्स निकाल रहे हैं उनके अलावा कोई मिनरल्स है जिन पे हम डिपेंडेंट हो सकें, क्योंकि मिनरल्स का भी एक तरीके से नेक्सस बन गया है।
राइट। हम्म।
मतलब कुछ कंट्रीज उसको बहुत ज़्यादा ओन कर रही है। हम एक वो रिपोर्ट पढ़ रहे थे जहाँ पे आ, वो गीगा फैक्ट्री वाली कुछ हम डिस्कशन कर रहे थे कि मोस्टली गीगा फैक्ट्री जो है वो चाइना के पास है, और जो उसके बाद सेकंड नंबर पे शायद यूएस था या
हाँ हाँ हाँ। हम्म। हाँ, मतलब out of I don't know how many but China has I think almost नब्बे से ज़्यादा गीगा फैक्ट्रीज है, पचानवे आई थिंक, और यूएस के पास चार गीगा फैक्ट्रीज है।
हाँ, तो काफ़ी बढ़िया बैलेंस बन रखा है देश में, विदेश में, दुनिया का।
तो पूरी इकोनॉमी <laughs> दुनिया का।
मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि आई थिंक अगर कोई चीज़ जो मतलब पाथ ब्रेकिंग होगी तो वो कोई नया इन्वेंशन होगा, कोई नई टेक्नोलॉजी होगी।
हम्म। वो EV I think battery technology के अंदर ही होगी, जैसे कि बहुत लोग सॉलिड स्टेट बैटरीज पे काम कर रहे हैं।
हो सकता है ev में ही हो, हो सकता है ev के बाहर भी हो, but I think that will be a new technology या समथिंग नया इन्वेंशन जो कि भैया इस चीज़ को आगे प्रोपेल करेगा।
हाँ।
वरना ये अभी तो कहीं ज़्यादा जा नहीं रही है कोई प्रोटेक्शन एनवायरनमेंट में।
देखिए, और वैसे भी इंडस्ट्रियल ग्रोथ हमने देखी पूरी दुनिया की, इंडस्ट्रियल ग्रोथ अगर हो रही है और ग्रीन एटलीस्ट सस्टेनेबल की तरफ बात कर रहे हैं तो हमेशा ये ध्यान रखो कि थोड़ा लॉस तो होगा, और कितना लॉस आप मिनिमाइज कर सकते हो, दैट इज द ऑब्जेक्टिव.
हम्म हम्म
अब आप सॉलिड स्टेट बैटरी से करो, रिन्यूएबल सोर्सेज से एनर्जी निकाल के करो, या फिर डिफरेंट केमिस्ट्रीज के साथ में जाओ। कई लोग सोडियम ट्राई कर रहे हैं क्योंकि सोडियम अबंडेंस में अवेलेबल है, तो आ, उस पर काम कर रहे हैं।
हम्म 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 हाँ,
So that's what it is. I think the future, green future तभी होगा जब हम थोड़े रिन्यूएबल की तरफ जाएंगे और थोड़ा पेड़ पौधे लगाएंगे।
आई थिंक यस. और इनफैक्ट एग्जैक्टली मैं उसी पॉइंट पे आने वाला था कि इंडिविजुअल लोगों का जो एफर्ट है वो काउंट करता है जब सभी लोग आ जाते हैं, वो मास लेवल पे जब जुड़ता है। क्योंकि आपने जो पॉल्यूशन फैलाया है या हमने जो पॉल्यूशन फैलाया है, to be very specific and very correct, जो हमने ये पॉल्यूशन फैलाया है ये मैंने अकेले तो फैलाया नहीं ना भाई, ये सबने मिलके फैलाया है।
फ्रेंड या जनरेशन।
<coughs> ओके, तो वो सॉल्यूशन भी सब एक जना नहीं कर सकता है ना, मिलके ही करना पड़ेगा।
हम लोग ने कई बार डिस्कस किया कि हमें तो फ्यूचर यही नज़र आता है कि पर्सनल मोबिलिटी जो है, अगर वर्ल्ड को हमें लग रहा है कि हम हमारे एमिशंस कम करने हैं, वो टेम्परेचर जो दो डिग्री बढ़ने की बात हम कर रहे हैं वो कम करना है, तो सिर्फ इसका एक ही सोल्यूशन है कि हम लोग कलेक्टिवली पब्लिक ट्रांसपोर्ट पॉलिसीज़ का डिमांड करें लोगों से कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट जब बेटर हो जाएगा तो मुझे अपनी गाड़ी की एक्चुअली ज़रूरत पड़ेगी नहीं।
हम्म। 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 हम्म।
वो वाली चीज़ है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली और ये हमने देखा है मल्टीपल सिटीज़ में, मल्टीपल कंट्री की मल्टीपल सिटीज़ में। आप अगर कभी यूरोप घूमने जाओ, जो देश आज डेवलप्ड हैं और एसी कमरे में बैठे हैं, ग्लोबल वार्मिंग की बात करते हैं, तो उन्होंने कुछ काम तो अच्छे किए हैं, एटलीस्ट वो खुद के लिए किए हों वाली, वो उन्होंने किया है कि पॉल्यूशन नहीं होने का एक बड़ा रीज़न ये कि मोस्टली जनता पब्लिक ट्रांसपोर्ट से ट्रैवल कर सकती है।
ऑल्सो जनता में भी थोड़ी सेंसिटिविटी है। सेंस मतलब आप, आप तो वो थोड़े सेंसिटिव हैं।
हाँ, ये बात भी है।
अगर कोई साइकिलिस्ट है तो उसको इज्जत मिल रही है बॉस, ट्रैक्स हैं उसके लिए प्रॉपर।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हम लोग साइकिलिस्ट अगर बीच में आ जाते हैं तो उसको दो चार गाली देके निकल लेते हैं। I mean I mean that's I mean it's it's a harsh reality but it is a reality कि you look down upon them.
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
आप साइकिलिस्ट को थोड़ी इज्जत दो, उस हिसाब से आप ट्रैक्स बनाओ, पॉलिसीज हमारी वैसी बनेगी। तो आई थिंक that's the future mix होके।
तो ये सब चीज, चीज़ों में अभी जो है अभी वक्त है, और वो वक्त कितना है आप बता पाओ तो बता दो, वरना लोगों को बता दो हम ईवी के अगेंस्ट नहीं है।
हाँ, we are not against the EV of course, we just want कि भैया थोड़ा रिन्यूएबल पे और ज़्यादा फोकस हो। जैसे कि अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की भी बात करेंगे तो नितिन गडकरी जी के पास में वो बहुत ज़्यादा रिन्यूएबल की बात करते हैं, आ, चाहे फिर वो पेट्रोल के अंदर इथेनॉल मिलाने की बात हो जो कि नेचुरल सोर्सेज से आती है, या फिर जिस हिसाब से हमने रिन्यूएबल एनर्जी में इन्वेस्ट किया है उसकी बात करते हैं, तो वही एक फ्यूचर है जो एक सस्टेनेबल फ्यूचर है, थोड़ी बेहतर फ्यूचर है नेक्स्ट जनरेशन के लिए।
हम्म।
बाकी आप बताइए आपको कैसा लगा आज का podcast?
And the discussion is important. कैसा लगा बताइए आप, और ये भी बताइए कि कौन से नंबर का podcast हमें नहीं बताया।
बट मोटी मोटी जो <laughs>
हमने तीन शूट कर लिए हैं, तीन गए कि दो गए हैं याद नहीं है।
नहीं, एक हमने इसलिए नहीं किया कि अभी हमें वो गवर्नमेंट की रिपोर्ट का इंतज़ार है।
कौन से वाली? ओह yes, that is again a bit of related with EV, EV, EV.
या EVs only, so that will come once the report comes.
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, वरना आग लग जाएगी बात में।
<laughs> So that's it. I hope you enjoyed it. Thank you so much people for watching this video.
हाँ, watching.